अब तक मैं चैप्टर वन, चैप्टर टू और चैप्टर थ्री की SUMMARY वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। Now it's time to study the chapter four. Chapter four, thinkers, beliefs and building, history of Buddhism, Sanchi Stupa. ये भी अगेन बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, चैप्टर है, राइट, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर एग्जाम्स पर्सपेक्टिव। तो अच्छे से मैं आपको SUMMARY प्रोवाइड करूंगा इस चैप्टर की, राइट। तो ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर के अंदर हम रिलीजियस लाइफ के बारे में जानेंगे, यानी कि रिलीजियस लाइफ क्या थी, कल्चरल लाइफ, रीति रिवाज क्या थे। तो हड़प्पन सिविलाइजेशन के एंड होने के बाद कैसे रिलीजियस लाइफ स्टार्ट होती है। ऋग्वेदा के अंदर काफ़ी सारे हाइम्स लिखे जाते हैं, Sacrifices होते थे, यज्ञ वगैरह होते थे, लोग नेचर की वर्शिप करते थे। उसके बाद उपनिषद लिखा जाता है, कुतागरशाला क्या है। उसके बाद कैसे Lord Mahavira का जन्म होता है, वो Janism जो कि पहले से ही चल रहा था उसको और पॉपुलर बना देते हैं, राइट। उसके बाद उनकी टीचिंग्स के बारे में बात करेंगे, कैसे Janism स्प्रेड हुआ आगे चल के उसके बारे में। Gautam Buddha का जन्म होता है, वो BUDDHISM रिलीजन लेकर आते हैं, क्यों उन्होंने अपने घर को छोड़ दिया, क्या टीचिंग्स थी उनकी, ऑल राइट। उसके बाद उनके फॉलोवर्स ने कैसे संघ की स्थापना करी, भिक्खुस कौन है, भिक्खुनीस कौन है। उसके बाद स्तूप क्या है, स्तूप क्यों बनता था, कैसे बनता था, क्या स्ट्रक्चर है स्तूप का, सांची का स्तूप क्यों बच पाया, अमरावती का क्यों नहीं बच पाया। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा Puranic Hinduism के बारे में, Vaishnavism, Shaivism, what is this, right. उसके बाद जो टेम्पल्स थे वो कैसे बनते थे, क्या स्ट्रक्चर था, व्हाट इज गर्भगृह, शिखर क्या है, राइट। तो जितने भी डाउट्स हैं आपके सभी क्लियर हो जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद, इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखना। So hi guys, welcome in the hashtag summary series. I am Ankit and you are watching Humanities Lover. Let's get started. So religious history, इसका जो टाइम पीरियड है वो है 600 BCE to 600 CE। तो यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं, जो हमारा चैप्टर सेकंड है, थर्ड एंड फोर्थ, इसका जो टाइम पीरियड है वो सेम है, ठीक है। करीब 1200 साल का इतिहास हमने जाना है। तो चैप्टर सेकंड के अंदर पॉलिटिकल लाइफ के बारे में जाना हमने, चैप्टर थ्री के अंदर सोशल लाइफ, और इसी इस चैप्टर के अंदर हम उसी सेम टाइम पीरियड की रिलीजियस लाइफ के बारे में स्टडी करेंगे, राइट। तो हड़प्पन सिविलाइजेशन के एंड होने के बाद लोग क्या करते थे, नेचर की वर्शिप करते थे और कुछ Sacrifices परफॉर्म होते थे। तो नेचर की वर्शिप करते थे जैसे कि अग्नि, ठीक है, तो गॉड ऑफ फायर हैं ये, इंद्र जो कि गॉड ऑफ वॉरियर हैं, और सोम गॉड ऑफ प्लांट। तो इन सब की पूजा की जाती थी। लोग यहाँ पर प्रेयर करते थे कि इनकी हेल्थ अच्छी रहे, इन्हें कैटल प्राप्त हो, इनकी लाइफ लॉन्ग रहे, इनको सन प्राप्त हो, तो इन सब की पूजा की जाती थी, राइट। उसके साथ साथ कुछ Sacrifices होते थे जैसे कि रजासूया और उसके बाद अश्वमेधा। रजासूया यहाँ पर होता क्या था, कोई भी पर्सन है उसको किंग बनाया जा रहा है, तो जब उसको किंग बनाया जाता था, वो वाला जो इवेंट है, ओकेजन है, उसी को ही रजासूया यज्ञ कहते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर यज्ञ पूरा होता था, ठीक है। उसके बाद उस पर्सन को किंग बनाया जाता था, राज्याभिषेक आप कह सकते हो।
अश्वमेधा, इसमें क्या होता था, कोई एक किंग क्या करता था, एक घोड़े को छोड़ता था, ठीक है। तो इसमें क्या होता था, वो घोड़ा दूसरे किंगडम के पास जाता था घूमते घूमते, ठीक है। तो अगर उस किंगडम के राजा ने उसको रोका तो इसका मतलब उस किंग ने इनवाइट किया है बैटल में उस किंग को जिसने उस घोड़े को छोड़ा है। तो उनके बीच में बैटल होती थी, लड़ाई होती थी, ठीक है। तो जो भी जीतता था उसका वो किंगडम हो जाया करता था। तो ऐसा कुछ चलता था उस समय। और भी काफ़ी सारे यज्ञ होते थे, Sacrifices होते थे, ठीक है। उसके बाद उपनिषद लिखे जाते हैं। उपनिषद एक तरह की बुक है, इसके अंदर क्या होता है, जो भी चीज़ें हैं जैसे कि लाइफ क्या है, ठीक है, व्हाट आफ्टर लाइफ, ठीक है, लाइफ के बाद क्या होगा, डेथ के बाद क्या होगा, बर्थ क्या है, रीबर्थ, ये साइकिल क्या है। तो ये जो भी क्वेश्चंस हैं इनके आंसर वहाँ पर लिखे रहते थे, क्वेश्चंस होते थे और इनसे रिलेटेड डिबेट्स होती थी। एक कुतागरशाला के अंदर एक तरह की यहाँ पर ये हट होती थी जिसकी पॉइंटेड रूफ होती थी, ठीक है। तो उसमें डिबेट्स एंड डिस्कशन होता था, इसको आप वन मार्क के लिए याद रखना। उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, अब नए नए रिलीजन आएंगे, ठीक है। तो जैनिज्म आता है, ठीक है, जैनिज्म रिलीजन, इसको ना ऋषभ देव फाउंड करते हैं इस रिलीजन को। बट यहाँ पर जो कि फर्स्ट टीचर होते हैं, फर्स्ट तीर्थंकर होते हैं जैनिज्म के, लेकिन उसके बाद चौबीसवें तीर्थंकर आते हैं Lord Mahavira. हमारी बुक में सेकंड थर्ड उन सब के बारे में नहीं है। ट्वेंटी फोर्थ Lord Mahavira जिनको वर्धमान भी कहा जाता है, ये क्या करते हैं, जो जैनिज्म को फाउंड किया ऋषभ देव ने उसको बहुत पॉपुलर बना देंगे और नई नई टीचिंग्स को ऐड करते हैं। ये लास्ट और ट्वेंटी फोर्थ टीचर होते हैं, इनसे पहले ट्वेंटी थ्री टीचर आ चुके थे जैनिज्म के, राइट। उसके बाद इनकी टीचिंग्स के बारे में बात करते हैं। ये टीचिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आ जाता है इसके ऊपर क्वेश्चन। सो टीचिंग्स में यहाँ पर ये था कि जो भी वर्ल्ड है वो एनिमेटेड है, इसका मतलब कि हर किसी के अंदर एनर्जी है, लाइफ है, ठीक है। नॉन वायलेंस, आपको किसी को मारना नहीं है, हर किसी के अंदर लाइफ है, हर किसी को आपको अच्छे से ट्रीट करना है। जो बर्थ और रीबर्थ की साइकिल है वो कर्म के ऊपर बेस्ड है, अच्छे कर्म करोगे तो सब कुछ अच्छा होगा, ठीक है। Asceticism and penance required to free from the cycle of karma. तो यहाँ पर जो ये है पेनेंस और एसिटिसिज्म, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब कि आपको एक सिंपल लाइफ जीनी है, मोह माया इसमें बिलीव नहीं रखना। उससे क्या होगा, अगर आप ऐसा फॉलो करोगे तो ये जो कर्म की साइकिल है, बर्थ रीबर्थ की साइकिल है, इससे आप मुक्त हो सकते हो। उसके बाद यहाँ पर अगर उस समय कोई भी जैन जैन मंक बनता था, ठीक है, तो उसे क्या करना होता था, पांच व्रत लेने होते थे, जैसे कि वो किलिंग नहीं करेगा, किसी को मारेगा नहीं, झूठ नहीं बोलेगा, स्टील नहीं करेगा, सेलिबेसी का मतलब शादी ना करना, और उसके बाद प्रॉपर्टी एक्वायर नहीं करेगा। तो ये सारी चीज़ें चलती थी, यानी टीचिंग्स हैं Lord Mahavira की। उसके बाद ये जैनिज्म फैला कैसे, तो देखो होता क्या है, कोई भी टीचर है किसी भी रिलीजन को लेकर आया तो उसके बाद उसकी डेथ के बाद उसके जो भी फॉलोअर्स हैं वो क्या करते हैं, बुक्स लिखेंगे, उनकी टीचिंग्स को लिखेंगे उसमें। तो उनकी टीचिंग्स को उनके बारे में लिखा गया डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज में, जैसे कि प्राकृत, संस्कृत, तमिल, ठीक है। उसके बाद ये जो रिलीजन है ये बहुत फैला आगे चल के, राइट। उसके बाद क्या होता है, Gautam Buddha का जन्म होता है, ठीक है। ये क्या करेंगे, BUDDHISM रिलीजन लेकर आएंगे। इनका जो बचपन का नाम था सिद्धार्थ था।
जब ये छोटे थे तो क्या हुआ, एस्ट्रोलॉजर्स ने जो कि भविष्यवाणी करते हैं, फ्यूचर बताते हैं, उन्होंने ये प्रिडिक्ट किया कि ये पर्सन जब ये देखेगा बाहर की बाहर की प्रॉब्लम्स को तो ये घर को छोड़ देगा, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, इनके जो भी फादर होते हैं वो क्या करते हैं, ऐसा करते हैं कि घर के बाहर जाए ना और ये जो प्रिडिक्शन है एस्ट्रोलॉजर की ये झूठी साबित हो। लेकिन होता क्या है, इनके जो सारथी होते हैं इनको एक बार ये बोलते हैं कि मुझे बाहर लेकर जाओ, तो ये काफ़ी सारी चीज़ों को देखते हैं, जैसे कि एक डेड बॉडी है, एक सिक मैन है, एक पर्सन है जिसका जिसके पास घर नहीं है, वो दुखी है, ठीक है, एक ओल्ड मैन है। तो ये सब कुछ पूछते हैं वो अपने सारथी से ये क्या हो रहा है। इससे पहले Gautam Buddha को नहीं पता था कि कोई पर्सन बूढ़ा भी होता है, एक बार जिसका जन्म हुआ है उसे जाना भी पड़ेगा, ठीक है। तो अपने सारथी से पूछते हैं, वो सब कुछ सच बताते हैं कि ऐसा होता है, एक पर्सन का जन्म हुआ है, उसे कहीं ना कहीं एक बार बूढ़ा होगा वो, एक ये जो अर्थ है उसको छोड़ के जाना ही पड़ेगा। तो उसके बाद वो, ठीक है, तो जो हमारी लाइफ है उसकी रियलिटी क्या है, ज्ञान की प्राप्ति करने के लिए वो घर को छोड़ के चले जाते हैं। एक बोधि ट्री होता है, उसके नीचे बैठ के वो मेडिटेशन करते हैं कई दिनों तक और उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है, एनलाइटनमेंट वो अटेन कर लेते हैं। अब इनकी टीचिंग्स के बारे में जान लो, ठीक है। तो देखो टीचिंग्स ये है कि जो वर्ल्ड है वो ट्रांजिएंट है, ठीक है, मतलब बहुत शॉर्ट है और कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है, इसलिए हमें क्या करना है, हर किसी की हेल्प करनी है, ठीक है, एंड गुड गुड हमें कर्म करने हैं। सोरो जो है वो कॉमन है, ठीक है, तो सोरो कॉमन है। बर्थ और जो रीबर्थ है वो हमारे कर्म के ऊपर डिपेंड है, राइट। और हमें क्या करना होगा, हर चीज़ में मॉडरेशन का पाथ अडॉप्ट करना होगा, हर चीज़ में मॉडरेशन का पाथ अडॉप्ट करना है, ना ज़्यादा दुखी होना ना ज़्यादा खुश होना, मॉडरेशन का पाथ अडॉप्ट करके चलना है, ठीक है। और इन्होंने ये बोला है कि अगर हम जो भी एक्शन है हमारे वो अच्छे हैं, अच्छे हम कर्म कर रहे हैं, तो उससे जो साइकिल है रीबर्थ की, बर्थ रीबर्थ की साइकिल है, ठीक है, उससे हम मुक्त हो जाएंगे, ठीक है। तो ये कहना ये चाहते हैं कि जो सोरो है, दुख है, वो कॉमन है और उसका कारण है हमारी ईगो डिज़ायर। तो अगर हमारी इच्छा है उसको अगर हम ख़त्म कर देंगे तो हमें दुख ही नहीं होगा, इसलिए हमें जो सोरो है उसको मुक्त करने के लिए अपनी जो भी इच्छाएं हैं, ईगो है, उसको ख़त्म करना होगा। अब जो भी फॉलोवर्स थे Gautam Buddha के, वो क्या करते हैं, संघ की स्थापना करते हैं। संघ क्या है, एक ग्रुप है, ठीक है, जिसके अंदर जो भी फॉलोवर्स थे Gautam Buddha के वो रहते थे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, शुरू में क्या थे, जो भी मैन थे उनको अलाउ किया जाता था संघ के अंदर, जिनको भिक्खु कहते थे। भिक्खु वर्ड भिखारी से आया है क्योंकि उन्हें भिखारी की तरह रहना पड़ता था संघ के अंदर, और इन्हें क्या करना होता था, आ, मांग के खाना होता था, घर घर जाते थे ये एंड भिक्षा मांगते थे, राइट। उसके बाद हुआ क्या, ये जो Gautam Buddha थे इनके एक डिसाइपल थे अंगद, इन्होंने Gautam Buddha को बोला कि क्यों ना हम वीमेन को भी अलाउ करें संघ के अंदर, तो वो उनकी बात मान जाते हैं। और जो फर्स्ट वुमेन जो कि एंटर होती है संघ के अंदर, वो फर्स्ट मदर थी महाप्रजापति गौतमी, ठीक है। तो ये भिक्खुनी बनी। तो कोई भी मैन संघ के अंदर एंटर हो रहा है उसे भिक्खु कहते थे, एंड वीमेन एंटर हो रही है तो भिक्खुनी कहते थे, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, बहुत सारे किंग्स आएंगे, आर्टिशंस आएंगे, मर्चेंट्स और भी काफ़ी सारे लोग आते हैं जो कि संघ को ज्वाइन करते हैं।
उसके बाद गौतम बुद्ध की डेथ हो जाती है, जिसको महापरिनिर्वाण कहते हैं BUDDHISM टर्म में, राइट। तो उसके बाद जो भी फॉलोवर्स हैं गौतम बुद्ध के वो स्तूप्स बनवाएंगे, ठीक है। तो स्तूप बेसिकली है क्या? तो स्तूप एक तरह का क्या होता है, एक सेमी सर्कुलर का माउंड होता है, ठीक है। और यहाँ पर क्या होता है, जो भी गौतम बुद्ध से रिलेटेड चीज़ें हैं उन्होंने यूज़ करी है, उनकी बॉडी है, उनकी हड्डी है, ठीक है, उनके रिमेन्स जो भी हैं उसको एक जगह पे रख के एक सेमी सर्कुलर का माउंड बनाया जाता है ब्रिक से, स्टोन से। उसके आसपास लोग क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं, घूमते हैं, ठीक है। तो ऐसे स्तूप बनवाए जाते हैं काफ़ी सारे। ना ये जो स्तूप से बनते क्यों थे, वाई? तो देखो जो भी गौतम बुद्ध से रिलेटेड चीज़ें हैं, ठीक है, अगर कहीं भी उन्होंने क्या किया है, सपोज कहीं पर स्पीच दी है अपनी, कहीं पर उन्होंने एनलाइटनमेंट अटेन करी है, या फिर कहीं पर वो गए थे, ठीक है, उनके द्वारा यूज़ करे गए मटेरियल हमें मिले हैं, तो वो एक तरह से रिचुअल है, ठीक है, उनका सिग्निफिकेंस है क्योंकि उन्होंने गौतम बुद्ध ने उनको टच किया है, यूज़ किया है, तो उसके ऊपर as a ritual, as a worship करने के लिए, पूजा पाठ करने के लिए, ठीक है, क्या बनाए जाते थे, स्तूप्स बनाए जाते थे, ठीक है। तो हमें काफ़ी सारे स्तूप देखने को मिलते हैं, जैसे कि सारनाथ के अंदर हैं, सांची के अंदर, लुम्बिनी, तो ये जो भी प्लेसेस हैं इनके अंदर हमें स्तूप देखने को मिलते हैं। Now how were they built, तो ये बनते कैसे थे? तो देखो ये जो भी डोनेशंस देते थे किंग वगैरह या फिर कोई भिक्खुनी, भिक्खु, भिक्खुस, ये सभी डोनेशन देते थे, उस डोनेशन से जो भी पैसा आता था उसके थ्रू बनाया जाता था जो भी स्तूप थे उनको, राइट। उसके बाद स्ट्रक्चर कैसा है स्तूप का? फर्स्ट ऑफ ऑल स्तूप का मतलब होता है, स्तूप एक संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब हीप है, मतलब ढेर, ठीक है, एक ढेर होता है, जो भी सामान है गौतम बुद्ध का उसका ढेर। उसके ऊपर क्या होता है, एक सेमी सर्कुलर का माउंट बनाया जाएगा जिसको अंडा कहा जाता है। उसके ऊपर एक बालकनी होती है जिसको हर्मिका कहा जाता है, जो कि गॉड, ऐसा माना जाता है कि ये जो बालकनी है इसके अंदर गॉड रहते हैं, अबोर्ड ऑफ गॉड है ये, यानी कि भगवान का रहने का स्थान है। उसके ऊपर एक अम्ब्रेला होता है जो कि गौतम बुद्ध के कई सारे इवेंट्स को शो करता है। और उसके बाहर क्या होती है, रैलिंग होती है, जो कि वो जो एक सैक्रेड सेंटर है उसको बाहर का जो वर्ल्ड है, नॉर्मल जो वर्ल्ड है, उससे सेपरेट करती है। उसके साथ साथ जो स्तूप बनते थे उसके साइड में चैत्यस बनवाए जाते थे। चैत्यस वर्शिप प्लेस होती थी, जैसे कि टेम्पल होते हैं जिसमें हिंदू जो रिलीजन है उसके उनके गॉड होते हैं, ठीक है, वैसे ही गौतम बुद्ध की मूर्ति होती थी चैत्य के अंदर, ये ठीक है, ये एक वर्शिप प्लेस थी, बनाई जाती थी स्तूप के साइड में, राइट। नाउ कौन कौन सी प्लेसेस गौतम बुद्ध से लिंक्ड है, रिलेटेड है, ये इंपॉर्टेंट है फॉर वन मार्क, ठीक है। तो लुम्बिनी जहाँ पर इनका जन्म हुआ, नेपाल के अंदर लोकेटेड है ये। बोध गया जहाँ पर इन्होंने एनलाइटनमेंट अटेन करी बिहार के अंदर। सारनाथ यूपी फर्स्ट सरमन दिया, अपनी स्पीच दी पहली। कुशीनगर, ठीक है, जहां पर इन्होंने महापरिनिर्वाण या फिर निबाना अटेन करी, मतलब इनकी डेथ हुई, ठीक है। अब यहाँ पर इनके फॉलोवर्स क्या करते हैं, बहुत सारे टेक्स्ट भी लिखते हैं, तो हमें बुद्धिस्ट टेक्स्ट देखने को मिले जिसको त्रिपिटक कहते हैं या फिर तिपिटक कहते हैं, ठीक है। इसके अंदर थ्री बुक्स हैं। फर्स्ट इज विनय पिटक, जिसके अंदर रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे हैं जो भी लोग संघ को ज्वाइन करते थे। सेकंड सुत्त पिटक, जिसके अंदर जो भी टीचिंग्स है गौतम बुद्ध की वो लिखी हैं। और एक और है अभिधम्म पिटक, जिसके अंदर जो भी फिलोसॉफिकल मैटर्स हैं वो लिखे गए हैं।
एक और टर्म जो कि इंपॉर्टेंट है, हैजियोग्राफी, ठीक है, ये पूछी जा सकती है वन मार्क में। तो हैजियोग्राफी बायोग्राफी होती है, कोई भी आपका रिलीजियस संत है, महात्मा है, उसकी बायोग्राफी होती है, जो भी उनके फॉलोवर्स है वो लिखते हैं, राइट। नाउ तो बहुत इंपॉर्टेंट स्तूप जो कि अशोका ने बनवाए थे अपने समय पे, फर्स्ट इज सांची स्तूप और सेकंड इज अमरावती स्तूप। सांची स्तूप जो कि भोपाल के अंदर लोकेटेड है, ठीक है, ये सर्वाइव कर पाया, क्या इसके पीछे का रीज़न है? और जो अमरावती स्तूप है, ठीक है, ये सर्वाइव नहीं कर पाया, तो इसके पीछे का क्या रीज़न है? वेल, इन दोनों को हम कंपेयर क्यों कर रहे हैं? क्योंकि दोनों स्तूप को एक ही सेम ही टाइम पीरियड पे सेम ही किंग ने बनवाया है, इसलिए हम दोनों को कंपेयर कर रहे हैं, जो कि एक सर्वाइव कर पाया और एक नहीं कर पाया। नाउ देखो सांची स्तूप क्यों सर्वाइव कर पाया? उस समय भोपाल एक प्रिंसली स्टेट था, ठीक है, जिसके अंदर रूलर थे, तो सुल्तान जहां बेगम और शाहजहां बेगम, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट रूलर थी भोपाल की। इन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया सांची के स्तूप को प्रिजर्व करने के लिए, क्योंकि एक बार का समय था तो जो सांची स्तूप का गेटवे है, चार गेट होते थे, तो उसमें से जो एस्टर्न गेटवे है उसको ले जा रहे थे यूरोपियंस, ठीक है, लेकिन इन्होंने रोका, ये जो भी रूलर्स हैं, और उनको क्या किया, वैसा ही गेटवे बनाकर उनको प्रोवाइड कर दिया, ठीक है, प्लास्टर कास्ट कॉपी प्रोवाइड कर दी, प्लास्टर की एक कॉपी प्रोवाइड कर दी, जिससे वो सेटिस्फाई हो गए। और इन्होंने इस स्तूप को प्रिजर्व करने के लिए मनी भी प्रोवाइड करी, यानी पैसा भी खर्च किया, तो इसकी वजह से ये जो स्तूप है ये बच पाया। लेकिन अमरावती का स्तूप क्यों नहीं बच पाया? क्योंकि यहाँ के जो भी लोकल रूलर थे इन्होंने इसको डिस्ट्रॉय कर दिया, इसके जो भी रिमेन्स हैं उसको, मतलब इनकी जो भी वॉल्स हैं, स्टोन है, उसको लेके चले गए, ठीक है, उसको उसकी जो भी ब्रिक्स हैं उसको अपने टेम्पल बनवाने में यूज़ कर लिया, ठीक है। और उसके बाद काफ़ी सारे आर्कोलॉजिस्ट आते हैं जो कि डिस्कवरी करने आते हैं इसकी, ठीक है, तो वो कुछ जो भी पार्ट बचा था उसको ले जाते हैं डिस्कवरी करने के लिए, उसके बारे में पता लगाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है, तो एक टाइम अकॉर्डिंग टू टाइम ये जो स्तूप है अमरावती का ये बच नहीं पाया, ठीक है। लेकिन इसका आप इमेज देख सकते हो स्क्रीन पे, ये ऐसा कुछ दिखता था, लेकिन ये खाली प्लास्टर की एक कास्ट कॉपी है, ये बच नहीं पाया, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ भी नहीं है, अगर आप जाके देखोगे खाली बेस है इसका, ठीक है। तो ये जो स्तूप है ये डिस्ट्रॉय हो चुका है, राइट। अब ये जो सांची स्तूप है यहाँ पर हमें क्या है, बहुत सारे स्कल्पचर देखने को मिलते हैं, कार्विंग्स देखने को मिलती है, मूर्तियां देखने को मिलती हैं, राइट। तो ये क्या शो करती हैं, तो अब हम सांची स्तूप के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, वहां पर क्या क्या है। तो देखो यहाँ पर हमें एक मूर्ति देखने को मिलती है जिसकी इमेज आप देख सकते हो, एम्प्टी सीट है अंडर बोधि ट्री, ठीक है, यानी कि एक बोधि का ट्री है जिसके अंदर खाली सीट है। ये क्या शो करती है, मेडिटेशन या फिर एनलाइटनमेंट अटेन किया था Gautam Buddha ने, वो शो करती है। व्हील देखने को मिलता है जो कि जो पहली स्पीच है जो कि सारनाथ में दी थी Gautam Buddha ने, वो शो करता है व्हील। स्तूप जो कि महापरिनिर्वाण शो करता है, ठीक है, उनकी डेथ जो कि कुशीनगर के अंदर हुई थी। शालाभांजिका की हमें एक इमेज देखने को मिलती है, ये शो करती है, ऐसा माना जाता है कि ये एक वीमेन थी, ठीक है, इनके पास मैजिकल पावर थी, जो भी ये ट्री को टच कर देती थी तो उसमें फ्रूट्स फ्लावर्स आ जाया करते थे, राइट। उसके बाद हमें बहुत सारे एनिमल के सिंबल देखने को मिलते हैं, एलिफेंट के सिंबल या ह्यूमन की क्वालिटीज़ को दिखाते हैं, जैसे कि एलिफेंट बहुत पावरफुल है तो वैसे ह्यूमन पावरफुल है। उसके बाद गजा लक्ष्मी, ठीक है, तो गजा लक्ष्मी ऐसा माना जाता है कि एक हमें स्कल्पचर देखने को मिला है जिसमें एक वीमेन है, ठीक है, जो कि उसके आसपास दो एलिफेंट्स हैं, लोटसेस हैं, और वो एलिफेंट क्या कर रहे हैं, वाटर को स्प्रिंकल कर रहे हैं, छिड़क रहे हैं उस वुमेन के ऊपर, उनका अभिषेक कर रहे हैं, ठीक है। हिस्टोरियंस ऐसा मानते हैं ये जो गजा लक्ष्मी है ये गजा लक्ष्मी थी, यानी कि उनकी भगवान थी। कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि ये जो गजा लक्ष्मी है ये माया थी, मतलब Gautam Buddha की मदर थी जिनका नाम माया है, ठीक है। उसके बाद हमें सरपेंट देखने को मिलते हैं, यानी सरपेंट का मतलब बड़ा स्नेक, तो इसके सिंबल भी देखने को मिलते हैं, इसका मतलब उसकी वर्शिप भी की जाती थी। तो ये तरह बहुत सारे तरीके के हमें सिंबल्स देखने को मिल रहे हैं जो कि कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट कर रहे हैं Gautam Buddha से रिलेटेड, राइट, या फिर उस टाइम पीरियड से रिलेटेड। उसके बाद बाद में ये जो BUDDHISM है दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है, हीनयान महायान। हीनयान, ठीक है, जिसमें Gautam Buddha को स्तूप के फॉर्म में पूजा जाता है, कोई मूर्ति यहाँ पर नहीं होती। और महायान के अंदर Gautam Buddha को Gautam Buddha को मूर्ति की फॉर्म में पूजा जाता है, इनकी मूर्ति वगैरह बनाई जाती है, ठीक है। तो हीनयान ज़्यादा फैलता नहीं है, महायान बहुत फैलता है, आज भी काफ़ी कंट्रीज में है। उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, हिंदुइज्म आता है, हिंदू रिलीजन, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये इमेजिन करते चलो साइड बाय साइड कि यहाँ पर बहुत सारे पॉलिटिकल डेवलपमेंट भी हो रही हैं, अशोका भी आ रहे हैं, जो हमने चैप्टर 2 और 3 में पढ़ा है ना, वो भी साथ साथ चल रहा है इसके, क्योंकि हमारा टाइम पीरियड सेम ही है, राइट। उसके बाद Puranic Hinduism के बारे में जानो तो हिंदू रिलीजन कैसे आया, इसके बारे में इतनी इंफॉर्मेशन है नहीं, किसने फाउंड किया, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, दो वर्शिप आती है, वैष्णविज्म, शैविज्म। वैष्णविज्म के अंदर लोग क्या कर रहे थे, जो विष्णु है उनकी पूजा कर रहे थे, ठीक है, मूर्ति की फॉर्म में। और शैविज्म के अंदर लोग पूजा कर रहे थे शिवा की, लॉर्ड शिवा की, दो की फॉर्म में पूजा कर रहे थे, ठीक है। दो चीज़ की फॉर्म में करते थे, एक तो मूर्ति की फॉर्म में, ह्यूमन फॉर्म में, एक लिंग की फॉर्म में, शिवलिंग, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या है, वैष्णविज्म के अंदर जो लॉर्ड विष्णु की पूजा की जाती थी, इसके अंदर हमें क्या देखने को मिले, 10 अवतार उस समय नॉन थे लॉर्ड विष्णु के, वो देखने को मिले हैं, ठीक है। और हमें एक इमेज भी देखने को मिली है, स्कल्पचर भी देखने को मिला है, ठीक है, विष्णु जी का आप देख भी सकते हो, बोर अवतार के फॉर्म में है वो, राइट। तो उस समय ऐसी वर्शिप होने स्टार्ट हो गई थी। उसके बाद ये जो भी मूर्ति हैं, ठीक है, जो भी फॉलोवर्स है वैष्णविज्म के या फिर शैविज्म के, वो अपने गॉड को वहाँ पर रखने के लिए ये टेम्पल्स बनवाएंगे। तो टेम्पल की स्थापना भी होती है, टेम्पल बनना स्टार्ट होता है। तो शुरुआत में क्या था, जो टेम्पल्स थे वो खाली एक छोटा सा रूम होता था, राइट, जिसको गर्भगृह कहा जाता है, जिसके अंदर मेन डीटी होती है, मूर्ति होती है। उसके बाद क्या होगा, शिखर ऐड होगा। शिखर मतलब ऊपर वाला पार्ट होगा, ठीक है, आप देखते हो तो ऊपर वाला पार्ट भी होता है, ट्रायंगल की फॉर्म में, वो ऐड होगा। और उसके बाद क्या होता है, हॉल्स आएंगे, बड़े बड़े हॉल, ताकि कोई पर्सन पूजा करने आ रहा है वो वहाँ पर बैठ भी सके, ठीक है। बड़ी बड़ी वॉल होंगी, वाटर की अरेंजमेंट की जाएगी। तो आज के आप देख सकते हो आजकल के टेम्पल्स कैसे होते हैं, एक छोटा सा रूम थोड़ी होता है, बहुत बड़ा स्ट्रक्चर होता है, स्टेयर्स होती है, काफ़ी फैसिलिटीज़ होती हैं। तो ये एक साथ नहीं आई, धीरे धीरे करके आती हैं, स्टेप बाय स्टेप ये होता है, right. So this was our chapter, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर था ये, राइट। अगर आपको स्टिल डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। And please like this video. ये है इस वीडियो का end. Thanks for watching and as always God bless you all.